ओके दोस्तों आप देखिए आप यह महिला हैं जो सबसे साइद लंबी गर्दन वाली महिला होने से उनकी गर्द देखो मूड भी नहीं रहे हैं ऐसे मूड नहीं सकते और कितने कमजोर हो चुके भाई यह देखिए बाहरी एक सिगड़ी के उपर ही अपना खाना माना बनाते हैं और रस्तों यह ऐसे रहती है ओ हलो वह अपरी बहुत छोटी सी गुड़ी है इसके भी देखो रिंग टाली है यह भी कुछ बना रहे हैं यहां पर यह सारा जो सामान बनता है यह अपने हाथ से बनाते हैं हैंडी क्राफ्ट का यह पूरा चीज बना हुआ है अब जैसे जैसे बड़े होते जाएंगे जैसे सी गर्दन इनकी जो बन लंबी होते जाते हैं फिर इनके दिक्कता देखोंगे इनकी गर्दन बन लंबी हो रही है यह इस रिंग की वज़े से हो रही है मिल्ग अगर श़काइन नहीं डाले तो इनकी अभी ठीक है लेकिन जैसे जैसे जीत cry डालते जाएंगे लंबी होती जाते घ्रे वह तूरिस्ट तो आते रहते हैं वैसे घूमने के लिए देखो इन्होंने रिंग ज्यादा नहीं डाली तो इनकी ज्यादा लंबी गर्दन है नहीं तो इसे यह रिंग डालेंगे तो गर्दन लंबी हो जाते है हाई है वह तो ब्यूटीफूल हो कि क्या पैन रखा है यह साइद इनकी जो ट्रेडिशनल जैसे कोई सादी ब्याव या प्रोग्राम में पेन तो वैसे हैं माला एरिंग और कुछ सिक्के भी हैं हैं वाट इजय नेम तोसा तोसा तंटी जी ने तो नहीं डाली भी अपने बोज नहीं बनना रिंग्स नोट वै कि ते मेरी मेर्चे दिखो इनो ने पेरों में डाल लखी भी यहां पेरों में डालने के बाद देखो यहां पर एक निशान पड़ गया है यह तो खूनी बंद हो गया होगा कैसे रहते हैं बहुत दिकत होती होगी फिर भी इनका सोख है या परमपरा है क्या है इस पेन के रखते हैं लेगे अनपेज़ियों है काफी बुजर्ग लग रहा है लेकिन इनकी देखो गर्दन यह सायद सबसे लंबी गर्दन वाले हैं हेलो उनकी गर्द देखो मुड़ भी नी रहे हैं यह से मोड़ नहीं सकते और कितने कम जोर हो चुके भाई अपरे उदर जाके दिखाता है अपरे दोस्तों आप देखी आप यह मैला है जो सबसे साइद लंबी गर्दन वाली मैला होने से कितनी लगबग 31 रिंग से गले में और वैसे इतनी लंबी गर्दन होने के खत्रे भी बहुत हैं अगर यह रिंग हटा देता फिर इनका जो वजन है वो नहीं जहल पाएंगे कितनी कम जोर हो चुकी होगी लेकिन यहां इनके सा परमपरा है इस ट्राइब्स की कि इस प्रकार की गर्दन होने चीए लंबी जितनी गर्दन हो उतनी खुबसूरत लगती होगी ऐसे कुछ इनके जैसे नियम होते हैं वैसे ही इनका कुछ नियम है अलो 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 और यह सारा चीज है वह बेंट इसके अपना गुजारा करते हैं साइद को अधियर नेम मना मना कि खुब्सूरत पिक भी है अधियर को पैंट कर रहे हैं कुछ प्रकार यह बनाते हैं लकडी से बना गुआ है सारा इधर इनकी रस्वई है खाना वाना यहीं पकाते हैं ऐसे इनके घर होते हैं घर के बार ही अपना सामान वगरा रखके बेज़ते हैं अधर दुकान सब एक साती हैं चोटे-चोटे स्ट्राइब के घर हैं आपको पूरा गाम दिखा देता हूं यहां लगबग चालिस पच्चास यहां सो के आसपास घर होंगे यह यहां लास्ट है यह से लंबाई में यह पूरा गाम बसा हुआ है यहां देखिए इस तरफ थोड़ा सा यहां पहाड टाइफ है और पेड़ पोदे बहुत है हर्याली भी है और खुबसूरत यह गाम है भाई आप लोगों कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना यह थाइलेंड में देखने लाइक एक जंजाती है गाम है तो थाइलेंड आत हारे है एंजोई है खाना खाय रहे है कि शाइद ही सबसे छोटी गुडिया होगी जिसकी गले में इतनी रिंग्स है एक तू तीन चार पांच छे साथ आठ रिंग्स डाल रुकी वेई यह द्धागा है इसको बना रहे हैं कुछ किश्त बना रहे हैं कि अवाँ नाएँ इन को बना में जदे रहे हैं कि आफ तो इन है लूँ़ है है कि अवाँ है है और व्हाँ है इनको नहीं आ रहा है एक चीज और है यह लोग बहुत कम बोलते हैं आप देखो बिल्कुल सान्त है कोई अपने अपने काम में लगे वे हैं यह बहुत चोटी सी बढ़िया है इतने चोटे-चोटे बच्चे भी काम सीख जाते हैं घर का काम करते हैं साइध यह स्कूलिंग य नहीं तो यह बच्चे आज इसकूल होते हैं यह सब मुझे लगता है काम करते हैं कोई फालतों में इदर घुमता हुआ खेलता हुआ भी नहीं नजरा आता बस काम सीखते हैं चोटे-चोटे बच्चे है अगया है है हलो अगया है अगया है है यह है कि घर वगएरा है यहां शिर्प यह जो गर्दन में जो रिंग्स वगरे शिर्म मेला डलती है तू हं रहे हैं यह देखें वाओ वो बुतिफुल वहलो, वो क्योट गरी आदेखें तो भाई आपने देखा ये कितना खुबसूरत गाव है और अभी थोड़ा सा इधर मैं उनको घर और दिखा देता हूं कि घर भी कैसे होते हैं आज कल अब टिन भी आ गए हैं लेकिन बांस लकड़ी और टिन तीनों से मिला कि ये अपने घर बनाते हैं उसमें रहते हैं इस तरफ देखिए आप कावी खुबसूरत ये घर है इनका ये दिखिए बाहरी एक सिगड़ी के उपर ये अपना खानावाना बनाते हैं और रसो ये ऐसे रहती है बाकी साइथ उपर सोने मगरा के लिए उपर रूम है इधर ट्वैलेट है ऐसा है तो कावी अच्छा है यह अंदूर दो तीन रूम है ऐसे पार्टेसन किये वे ये हैं इनका एक घर पीछे के तरफ घर रहते हैं घर के आगे ऐसे मार्केट लगा रहती है और मार्केट में ये लोग अपना सामान बगरा बेशते हैं कहीं बार साइथ नहीं जाते हैं अंकल जी इधर बैठ हैं वो लक ट्रेडिस में महिला हैं उसको लकडी का सेप देगे और उसके अंदर ये रिंग वगरा डाल के ऐसे रखते हैं फिर ये सो दो सुबात की बेशते हैं हलो है ये देखिया कुछ बना रहे हैं इसा घर आपने देख लिया है इस परकार का ये सारा सामान रहता है घर में ये दे लोग बड़े हैं सीधे हैं कोई ज़्यादा बात भी नहीं करते हैं ना अग्रेसिव होते हैं बहुत सांथ सोबाव की लोग प्यारी लोग हैं देखिए मुख्य वेवसाई यही है जो यह सामान जो अब देखो इसो पैंट करके एकदम तयार किये हैं मैला हाज जोड़े वे और यह आगे दुकान में रख देंगे और फिर यहां याद के लिए यहां के लोकल पहचान मानते वे यहां लोग खरीद के ले जाते हैं दीकैस बचा कहल एक अपनी थून में पहतं है सींपड़ olhar तो है, यह अजए गंपने जाते है मैं महां घहां कर सकते हैं कि मैं अज़र से ये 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 करी ये कर दो ये है तेंग अह जबाए जबा जो जबाग है हलो जबाँ घूब ये ये जब काली ये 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 जबाओ एमे शब तो दोस्तो फाइनली आपने देखा ये गाउं जो लंबी गर्दन के नाम से ये फ्रेमस है केरेंट ट्राइब्स जो च्यांग माई डिस्टिक में ये पढ़ता है लगबग 20 किलोमेटर आगे च्यांग माई उत्री थाइलेंड में पढ़ता है काफी खुब्सूरत विलेज हैं कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताएं मिलते हैं ऐसे ही कोई और नई थाइलेंड की ऐसी कुछ चीजें आपको और उनसे रूबरू कराते हैं कि थाइलेंड में क्या क्या और देखने लाइक चीजें शर्फ उसी के मसाज के लिए करें कोई आयता हुआ है क्यों कि यहां तक आता हिंए दिए यूर्फ बेंकोक से निकलता ही नि और देखके निकलते हैं इसलिये बिजारे को बनौछंव करते थाइलेंड गूब आपकि थाइलेंड को अगर अस्वर में घूमना चाहिए तो बहुत खुद शुरुत तो नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद